नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Ireda स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Ireda पास्ट वन ईयर के ट्रेंड अभी भी देखेंगे तो 280 परसेंट है। आईपीओ के प्राइस से लगभग थाउज़ेंड प्राइस तक का ट्रेंड दिखा। पोस्ट आईपीओ यानी आईपीओ 50 के आसपास लिस्टिंग हुआ था और 50 से इस स्टॉक ने 300 तक के लेवल्स टच करे थे। यहाँ देखेंगे, अगर 50 से देखेंगे तो 300 तक के लेवल्स स्टॉक ने टच करे थे, जो लगभग लगभग 300 से ऊपर 300 परसेंट से ऊपर का रिटर्न था। तो इस समय टेक्निकली इस स्टॉक के टारगेट को समझें या रिसेंट के न्यूज़ को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। सबसे पहले ये समझे कि कल यूएस बाज़ार में काफ़ी सेवियर सेलिंग दिखी और जो स्टॉक है Ireda वो ऑलरेडी वीक है। और कल के एपिसोड में हमने आपके साथ क्या डिस्कस करा था कि 190 की 330 और 190 जो है सतपुते जी का लेवल है कि 230 टूटेगा तो 190 दिखेगा और यहाँ ऑलरेडी 230 टूट चुका है। अब अगर इस स्टॉक में डिलीवरी ठीक है, लेकिन ट्रेंड देखें तो ऑलरेडी ये स्टॉक सेवियर सेलिंग में है और ऐसे में अगर मार्केट वीक होता है, ऐसे में अगर मार्केट वीक होता है तो आप ये समझिए कि जो कमजोर शेयर हैं उसमें और भी सेलिंग आते हुए दिखेगी। तो Ireda स्टॉक में जैसा कि हमने आपको कहा कि इस समय जो स्टॉक अपने जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट था, ये ऑलरेडी ब्रेकडाउन हुआ। अब ये एक ट्रेंड लाइन है, यहाँ से देखेंगे ये एक ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट क्या है, लगभग लगभग 174 से लेकर के 200। तो इस लेवल का वेट करें, यहाँ रिट्रेसमेंट होते यहाँ से दिख सकता है या ऊपर 162 को ब्रेकआउट करने दें। सतपुते जी का जो 180 190 का टारगेट जो उन्होंने दिया है, प्रोबेबिलिटी मैक्सिमम है कि ये लेवल टच होते दिख सकता है। बहुत सारे लोग तो 130 भी बोल रहे हैं, तो आप मुझे बताएँ क्या सही में 130 के लेवल दिखते हैं क्या? मुझे थोड़ा लगता है कि 160 70 से रिवर्स लेना चाहिए इनवर्स सिनेरियो।